Hello friends, thirty days challenge का आज डे नाइन है। तो आज हम बनाएँगे Aalu sandwich. इसके लिए सबसे पहले हमें आलू को बॉईल कर लेना है। इसके बाद इसके छिलके को अलग करके हमें इसे मैशर की हेल्प से मैश कर लेना है। अब इसमें प्याज, हरी मिर्च को हमें फाइनली चॉप करके ऐड करना है। नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और Chat masala ऐड करेंगे। लास्ट में हरा धनिया ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब Bread स्लाइस लेना है। यहाँ पे मैं दो Bread स्लाइस ले रही हूँ। हमने जो आलू वाला मसाला रेडी किया है, उसे यहाँ पे अब लगाएँगे Bread के ऊपर। तो इसे अच्छे तरीके से हमें फैला लेना है। इसे अच्छे से स्प्रेड करेंगे। इसे चम्मच की हेल्प से अच्छे से इसे स्प्रेड कर ले। इस तरीके से आप देख सकते हो। इसी तरीके से दूसरे Bread के ऊपर भी हमें आलू वाले मसाले को अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। इसे चम्मच की हेल्प से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ये अब रेडी हो गया है। अब एक Bread लेंगे, उसकी हेल्प से ऊपर से इसे कवर कर देंगे। एक और Bread लेंगे, इसी तरीके से इसे भी ऊपर से कवर कर देना है। पैन जब अच्छे से गर्म हो जाए, उसमें घी लगाएँगे। sandwich जो हमने रेडी किया है, उसे पैन में ऐड कर देंगे। ऊपर से भी हमें देसी घी लगाना है दूसरे Bread पे। इसे लो फ्लेम पर ही सेकेंगे। अच्छा सा कलर आ जाएगा। उसके बाद इसे फ्लिप कर लेंगे। अब दूसरे साइड से भी हमें अच्छे से सेकना है। एक मिनट तक अच्छे से सेकेंगे, इसमें भी अच्छा सा कलर आ जाएगा। फिर ये बनकर रेडी है। दोनों साइड से ही बहुत ही अच्छा से इसमें कलर आ गया है। तो अब ये रेडी, इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से बाकी sandwich भी बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो पैन में घी लगाएँगे, जो sandwich हमने रेडी किया उसे ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से सेकेंगे एक मिनट तक। अच्छा सा कलर आ जाएगा तो फ्लिप करेंगे। ऊपर से भी हमें थोड़ा सा देसी घी लगाना है। अब इसे फ्लिप कर लेंगे। दूसरे साइड से भी हमें इसे अच्छे से सेकना है। अच्छा सा कलर आ जाएगा तो फिर इसे निकाल लेंगे। इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। अब ये रेडी है। अब इसे निकाल लेंगे। इसे अब कट कर लेंगे बीच से। तो नाइफ़ की हेल्प से इसे कट करें। बहुत ही आराम से ये कट हो जाता है। इसकी स्टफिंग देख सकते हो। ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं।
बहुत ही आप जल्दी में हो, कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या बनाएँ तो ये रेसिपी आपके लिए है, इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही क्विक भी बन जाता है। तो इसे आप भी खाएँ, खिलाएँ और ऐसे और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।